Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे सेकेंड क्लास इंग्लिश की second unit welcome to my world का फर्स्ट चैप्टर। ये पोएम है एक्चुअली जिसका नाम है it is fun. Fun मतलब क्या होता है? कोई भी एक्टिविटी, कोई भी काम करने के बाद जब आपको अच्छा लगे तो आप बोलेंगे कि this activity, this work was fun. Okay, so देखते हैं पोएम में फन क्या है। पहले हम पोएम को रीड करेंगे, आपको सभी वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन को ध्यान से सुनना है, उसके बाद मीनिंग समझेंगे। So it's fun to be this, it's fun to be that, to leap like a lamb, to climb like a cat. Leap, lamb, climb, cat. To hop like a frog, to swim like a fish, to trot like a horse, to fly like a bird. I can act just like them all. It's fun to be this, it's fun to be that. थोड़ा जल्दी रीड करते हैं अभी। It's fun to be this, it's fun to be that, to leap like a lamb, to climb like a cat, to hop like a frog, to swim like a fish, to trot like a horse, to fly like a bird. I can act just like them all. It's fun to be this, it's fun to be that. Okay, now it's fun, ये फन है, to be this, this मतलब ये, and it's fun to be that, that मतलब वो। सो ये भी फन है, वो भी फन है। इसका मतलब क्या है कि आप सिर्फ किसी एक चीज़ को फन नहीं बोल सकते। आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ ह्यूमन बीइंग फन कर रहे हैं, क्योंकि हम वॉक कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो एनिमल्स करते हैं and they also have fun. For example, जैसे ये लैम है, he is also having fun, cat भी फन कर रही है। आप ये नहीं कह सकते सिर्फ बर्ड्स क्योंकि वो फ्लाई करती है दे आर हैविंग फन, क्योंकि फ्रॉग जैसे जंप करता है, जंप करना भी फन है, हॉर्स के जैसे ट्रॉट करना भी फन है। तो ये सभी एक्टिविटीज़ आप क्लास में करेंगे भी और देखिए कि क्या एक्चुअली में आपको मज़ा आता है, आप फन करते हैं। तो अभी नीचे कुछ एनिमल्स गिवन है, उनकी, अ, मूवमेंट गिवन है, किस तरीके से वो फन है। So to leap like a lamb, lamb भेड़ के बच्चे को हम बोलते हैं। ये देखिए ये लैम है। अब लैम जो चलता है उसकी मूवमेंट को क्या बोलते हैं? लीप करना, क्योंकि वो थोड़ा उछल के चलता है, तो उसके जैसे लीप करना भी फन है। आप करके देखिए, देखो ऐसे चलता है लैम।
Now see, leap करिए क्लास में और देखिए ये फन है या नहीं। So to leap like a lamb, to climb like a cat. एक ये लैम्प्स लीप कर रहे हैं, then cat क्या करती है, वो जब क्लाइंब करती है, किसी चीज़ पर चढ़ती है, वो भी फन है। आप कैट के जैसे क्लाइंब करके देखिए। It's fun to leap like a lamb and to climb like a cat. Next is to hop like a frog. Frog क्या करता है, वो हॉप करता है, हॉप करके आगे चलता है इस तरीके से, इसे बोलते हैं हॉपिंग। आप कर सकते हैं, दोनों हैंड्स को ग्राउंड के ऊपर रखेंगे और फिर पैरों से आपको आगे कूदना है। तो फ्रॉग के जैसे हॉप करना वो भी फन है। To swim like a fish, एक फिश के जैसे स्विम अगर आप कर पाए, that is also fun. Then to trot like a horse, to swim like a fish, trot like a horse. Horse की जो मूवमेंट है, जैसे हॉर्स चलता है उसको हम ट्रॉट बोलते हैं। थोड़ा सा सम, समझा समझ लेते हैं। कुछ जो फोर लेग्ड एनिमल्स होते हैं जिनके चार पैर होते हैं, तो जब वो चलते हैं उनके डायगनली पैर आगे जाते हैं। कहने का मतलब है दोनों आगे वाले पैर एक साथ आगे नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं है, ना ही दोनों लेफ्ट लेग आगे जाएंगे। अगर आप इस हॉर्स की मूवमेंट को देखें, जब इसका ये वाला पैर आगे है, ये राइट लेग है, अगर आप इस तरफ फेस करके खड़े हो, आगे वाला राइट, तो पीछे वाला लेफ्ट लेग आगे होगा। सिमिलरली जब ये इस लेग को आगे करेगा अपने आगे वाले लेफ्ट को, तो पीछे वाला राइट आगे जाएगा। तो इस तरीके से डायगनल में, क्रॉस में इसके पैर आगे पीछे जाते हैं। इस तरीके की मूवमेंट को हम बोलते हैं ट्रॉट करना। ट्रॉट, हॉर्स क्या करता है, ट्रॉट करता है, और हॉर्स के जैसे ट्रॉट करना भी फन है। अब ये कैसे करेंगे आप, आप आगे के जो दो हैंड्स हैं आपके, उनको ग्राउंड पे रखिए, उनको एज लेग यूज़ करिए। जब आप राइट लेग आगे करेंगे तो लेफ्ट हैंड आगे करना है, इस तरीके से मूव करना है। राइट हैंड के साथ लेफ्ट लेग आगे जाएगा, लेफ्ट हैंड के साथ राइट लेग आगे जाएगा। इस तरीके से मूव करके देखिए और देखिए वेदर it is fun और not. So frog के जैसे हॉप करना भी फन है, it's fun to hop like a frog. Then fish के जैसे स्विम करना भी फन है और हॉर्स के जैसे ट्रॉट करना भी फन है। Then fly like a bird, bird के जैसे फ्लाई करना भी फन है। ओके, ये आप नहीं कर सकते, एक्ट कर सकते हैं ग्राउंड पर ही रहकर। I can act, जैसा कहा गया आपको एक्टिंग करनी थी सभी की, आप एक्ट कर सकते हैं जस्ट लाइक देम ऑल, उन सभी के जैसे, ऑल मतलब सब, इन सब के जैसे आप एक्ट कर सकते हैं। आप लीप भी कर सकते हैं, आप क्लाइंब भी कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं, फ्लाई नहीं कर सकते पर एक्टिंग कर सकते हैं फ्लाई करने की। So it's fun to be this, it's fun to be that. और आप देखेंगे हर चीज़ में फन है। आपको हॉप करने में भी अच्छा लगेगा, फ्लाई करके जब आप एक्टिंग करेंगे वो भी आपको अच्छी लगेगी।
Then horse के जैसे ट्रॉट करके जब आप चलेंगे क्लास में, वो भी फन है। स्विम, स्विमिंग की भी एक्टिंग ही करेंगे आप, स्विमिंग कर भी सकते हैं, अ, वो भी फन है। ओके, सो सभी जो मूवमेंट है, सभी एनिमल्स की मूवमेंट, हर एक मूवमेंट का अपना अलग फन है। होपफुली क्लियर हो आपको पोएम क्या कह रही है। It's fun to be this, it's fun to be that. Fun different तरीकों से होता है, अलग-अलग चीज़ों में आप, अ, उनको आप अलग-अलग तरीकों से इंजॉय करते हैं। Like to leap like a lamb, to climb like a cat, then to hop like a frog, then to swim like a fish. Fish नहीं गिवन है, बाकी आपने देखी होगी। To trot like a horse, to fly like a bird, I can act just like them all, it's fun to be this, it's fun to be that. Okay, now new words क्या है? इससे पहले साइट वर्ड्स गिवन है जिनको देखते ही आपको अभी आइडेंटिफाई कर लेना है। This, that, like, to, them, all, none. None नहीं है, नन मतलब होता है कोई भी नहीं, नो वन। अभी न्यू वर्ड्स देखते हैं। न्यू वर्ड्स को बोल के भी आप देखेंगे और सभी न्यू वर्ड्स के मीनिंग भी आपको पता हो। मीनिंग मतलब हिंदी में नहीं, क्या वो एक्टिविटी क्या है, कैसे होता है, आप एक्ट करके भी दिखा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई आपसे पूछे स्विमिंग क्या है, तो आप ज़रूरी नहीं है कि हिंदी में उसका मीनिंग बताए, स्विमिंग मतलब तैरना होता है, लेकिन आप स्विमिंग की अगर एक्टिंग भी करके दिखा दे या फिर बता दे कि स्विमिंग वाटर, अ, में जब हम आगे जाते हैं अपने हैंड्स को, लेग्स को यूज़ करके, उसे स्विमिंग बोलते हैं, तो वो भी माना जाएगा कि आपको उसका मीनिंग पता है। ओके, फन, फन मतलब इंजॉय करना, इंजॉयबल कोई एक्टिविटी है। क्लाइंब, क्लाइंब मतलब किसी चीज़ पर चढ़ना, क्लाइंब करना। Then leap, leap उछल के चलना आगे। स्विम तैरना। ट्रॉट हॉर्स या फिर कुछ फोर लेग्ड एनिमल्स की जो मूवमेंट होती है, जैसे वो चलते हैं उसे बोलते हैं ट्रॉट करना। जब उनका आगे वाला लेफ्ट और पीछे वाला राइट लेग आगे जाएगा और इसके ऑपोजिट फिर। एंड then fly, fly मतलब उड़ना, like birds fly. Okay, next now let us speak. Listen to the sound that your teacher will share on the mobile. अब ये टीचर आपके मोबाइल पर कुछ साउंड्स आपको सुनाएँगी and can you identify these sounds, the sounds. क्या आप उन साउंड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं? वो साउंड किसी बर्ड की हो सकती है, हॉर्स की साउंड हो सकती है, then एक, uh, जैसे आपकी इसमें लाम गिवन है, लाम की साउंड हो सकती है, जैसे लाम बोलता है, uh, ब्लीड करता है, सो लाम हो सकता है, लाम की साउंड, कोई भी किसी एनिमल की साउंड आपकी टीचर आपको सुनाएँगी और आपको पहचानना है, आइडेंटिफाई करना है वो कौन सी साउंड है। ओके, ये क्लास एक्टिविटी है।
Now answer the questions. If you were a cat, what would you do? अगर आप कैट होते तो आप क्या करते, आप क्या कर सकते थे? ये क्लास में पूछा तो एक बच्चे ने बोला I would run after a mouse. मैं क्या करता, एक माउस के, एक चूहे के पीछे दौड़ता, बिल्ली वही करती है। I will drink milk, बिल्ली को मिल्क भी बहुत पसंद है। दूसरा बच्चा कहता है मैं मिल्क पीता। Child three says I would say meow, क्योंकि वो मियाओ बोलती है तो मैं बिल्ली होता तो मियाओ बोलता। Now teacher फिर पूछती है if you meet an elephant what would you say? अगर आप एक एलिफेंट से मिलोगे तो आप क्या कहेंगे उसको? So now child one says I, अच्छा ये आपको बताना है, I would say. अब आप बताइए आप उससे क्या कह सकते हैं? एलिफेंट को देख के आप क्या बोलेंगे? आप उससे बोल सकते हैं that you are so big, I would say you are so big, या फिर your teeth are so large. Then child two says, elephant अगर आपने देखा हो उसके दो दांत होते हैं, टस्क जिनको बोलते हैं, वो बहुत ही लार्ज बड़े होते हैं, तो या बोल सकते हैं I would say, मैं कहूँगा that mister elephant your teeth are so large. Okay, और आप क्या बोल सकते हैं that, uh, then I would say can I ride on your back, ये आप पूछ सकते हैं, क्या मैं तो तुम्हारी बैक पर राइड कर सकता हूँ? वैसे वो सेफ नहीं है but still can I ride on your back. Okay, कुछ और भी आप लिख सकते हैं जो भी क्वेश्चन आपके माइंड में आए। एक एलिफेंट को इमेजिन करिए, अगर आप कभी किसी एलिफेंट से मिलते हैं तो आप क्या उसको कहेंगे, वो आपको यहाँ पर लिखना है। Okay, next, this is an elephant. Trunk के बारे में भी आप लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं उससे। सो ये होती है उसकी ट्रंक, टीथ यहाँ पर नहीं गिवन है, ऐसे होते हैं वाइट, उन्हें हम बोलते हैं tusk. Okay, next, now say the words, बोलना है इनको सिर्फ आपको। क्लाइंब, क्लाइंब, लीप, क्लाइंब नहीं बोलना इसको, ब, climb, leap, swim, trot, fly, ये सब मूवमेंट्स हैं। क्लाइंब करना, ऊपर चढ़ना, लीप करना, स्विम करना, तैरना, ट्रॉट करना, आगे ही चलने का ही एक तरीका है, एंड फ्लाई करना, उड़ना। Next, now make, now make sentences with these words, one has been done for you. एक सेंटेंस जैसे यहाँ पर गिवन है, आप कह सकते हैं monkeys climb trees, monkeys climb करते हैं ट्रीज को। Now next is leap. Leap पे ऐसा ही, ऐसी एक सेंटेंस आपको बनाना है। सो लीप करना मतलब ऐसे छलांग लगाना। एक तो आपको गिवन है लैम्ब लीप करता है, और आप लिख सकते हैं दैट, uh, चीता, चीता लीप्स, या फिर cheetahs leap in the jungle.
जंगल में चीता लीप करता है। Then swim, fish given है आपको, फिश स्विम करती है एंड बच्चे भी स्विम कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं children swim in the pool. Next is trot. Trot वैसे, अ, हॉर्स के लिए ही यूज होता है, इसके अलावा डोंकीज ट्रॉट करते हैं, तो डोंकी आप लिख सकते हैं, द डोंकी ट्रॉट्स, ट्रॉट्स, अ, कहाँ पर, donkey trots in the, uh, in the meadow या फिर on the grass, on the grass. Then fly, fly, uh, birds and aeroplane आप लिख सकते हैं, aeroplane, aeroplanes fly in the sky. Okay, और किसी बर्ड का भी नाम लिख सकते हैं, अ, वल्चर्स या फिर kite fly high in the sky, इस तरीके से। तो कोई भी सेंटेंस आप बनाएँगे इन्हें यूज़ करके। Climb, monkeys climb trees, leap, cheetah leaps in the jungle, children sorry swim, children swim in the pool, trot, donkey trots on the grass, fly, aeroplanes fly in the sky. Okay, next. Now what can you do like, what can you do like any animals, animal और बर्ड। आप किसी भी एनिमल या बर्ड के जैसे क्या कर सकते हैं, कोई भी activity. I can blank like a blank. आप लाइक अगर फॉर एग्जांपल आप बार्क कर सकते हैं एक डॉग के जैसे, वो जो भी आप में एबिलिटी है, फॉर एग्जांपल आप, अ, फ्रॉग के जैसे हॉप कर सकते हैं, I can hop like a frog. Okay, या फिर I can किसी की साउंड आप निकाल सकते हैं किसी एनिमल की, उसकी तरह चल सकते हैं, जो भी एक्टिविटी आप कर सके किसी एनिमल के जैसे, वो आप यहाँ पर लिख देंगे। Now name any two animals और बर्ड्स अदर दैन फिश। फिश के अलावा कोई दो एनिमल्स या बर्ड्स आपको लिखनी है that can swim, जो स्विम कर सकती हो। तो, अ, बर्ड्स में डक स्विम कर सकती है एंड, uh, then Wales swim कर सकती है, पेंगुइन्स भी स्विम कर सकती है, टर्टल भी स्विम कर सकते हैं, टर्टल, ओके, सील्स भी स्विम कर सकती हैं। Name any two animals that live on trees. Trees पर कौन से दो एनिमल्स रहते हैं? सो एनिमल्स बोला है, बर्ड्स नहीं। सो एक तो मंकीज रहते हैं, मंकी एंड स्क्विरल।
Squirrel. Okay, next, answer the following. What can the child in the poem do? जो चाइल्ड है, बच्चा है पोएम में, वो क्या कर सकता है? वो बाकी जितने भी एनिमल्स हैं, जैसे वो हॉप करते हैं, लीप करते हैं, then trot करते हैं, वो उनको एक्ट कर सकता है, उनकी एक्टिंग कर सकता है। तो आप लिखेंगे the child in the poem can act, he can act like all of them, उनके जैसे वो एक्ट कर सकता है। Okay, next, next is the child in the poem can do many things. Child जो है पोएम में बहुत सारी चीज़ें कर सकता है। Which of them any two do you like the most? Like वो हॉप कर सकता है, हॉप करने की एक्टिंग कर सकता है, लीप कर सकता है, then trot कर सकता है एंड स्विम कर सकता है, एक्टिंग कर सकता है स्विमिंग की, एंड फ्लाई उड़ने की भी एक्टिंग कर सकता है, then climb कर सकता है। अब इनमें से कौन सी दो एक्टिविटीज़ आपको पसंद है? जब आपने ये परफॉर्म किया आपको सबसे ज़्यादा फन, मज़ा किस एक्टिविटी को करने में आया, वो आप लिखेंगे। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपको हॉप करने में और ट्रॉट करना ज़्यादा अच्छा लगा, तो आप उन दो एक्टिविटीज़ को यहाँ पर लिख देंगे, any two. So I like hopping, hop and trot, या फिर इसके अलावा आपके आंसर्स डिफरेंट भी हो सकते हैं। Now picture reading, what do you see in the picture, talk about it, write a few sentences about the picture. इस पिक्चर में ये एक अंडर वाटर, अ, अ, पिक्चर है जिसमें कुछ सी एनिमल्स हैं, फिश हैं, ऑक्टोपस है, fish, octopus, then, uh, star fish, ये शेल है, सी शेल। Then यहाँ पर कुछ ये, अ, लोग हैं जो इस सबमरीन में नीचे गए हुए हैं इन सभी को देखने के लिए। Then ये एक सी हॉर्स है and there is a dolphin also, ये एक, ये एक डॉल्फिन है। एंड कुछ नेक्स्ट पेज पर है a turtle, again a sea horse, then another dolphin, फिर ये सी हॉर्स है, टर्टल है, ओके, और ये एक मरमेड भी है, इसे बोलते हैं मरमेड, जिसका जो हेड है, अपर बॉडी है, वो एक फीमेल की होती है और नीचे एक टेल होती है फिश के जैसे, फिश टेल, ओके। और then यहाँ पर भी शेल्स हैं कुछ, ये पत्थर है कुछ, क्या करना है इसमें? What do you see in the picture, talk about it. So what do we see, देख लिया हमने, we see dolphins, sea horses, Then a submarine. This is a submarine. Some people, and this is an octopus, fish, another fish, ये भी octopus है. Then starfish, starfish, seashell, some water plants, these, a mermaid and turtle. Okay. Now write a few sentences about this picture. इस picture के बारे में कुछ sentences आपको लिखने हैं. So आप लिख सकते हैं this is an underwater, अच्छा इसमें एक diver भी है, there is one diver also. तो आप लिखेंगे this is an underwater scene, an underwater picture, या फिर पानी के अंदर की पिक्चर है. This is an underwater picture. Then this is an underwater picture. Uh, there is a mermaid sitting on this, uh, rocky perch, in on this rock. A mermaid is sitting, mermaid is sitting on the rock. Then in the submarine, some people are watching these sea animals, water animals, water creatures. Number 3, in, uh, from the submarine or inside the submarine, submarine के अंदर से, inside the submarine, some children, uh, people, some people are watching these sea or water animals. Animals. Then there are, uh, many fishes, fish and, uh, octopus, starfish. ये आप जनरल वैसे ही लिख देंगे. There are two dolphins also. Turtles, turtles are there. There are, there are fish, Turtles, then sea horses and, and, uh, starfish, sea shells भी हैं, then dolphins, etcetera. Okay. Uh, then there is a diver who is, uh, what is he doing? He is exploring, uh, the underwater world. A diver is in this picture, a brave diver आप लिख सकते हैं, is exploring, uh, uh, this, these, या फिर watch, exploring लिख देंगे, watching हम पहले लिख चुके हैं, this underwater world. I think ये sentences थोड़े से difficult हैं, अपनी तरफ से भी आप लिख सकते हैं कोई भी। There is a happy fish and one blue fish is there, then an octopus, a pink octopus and a, a yellow octopus, they bo-, both are talking with each other. इस तरीके से भी sentences आप लिख सकते हैं। Then a girl is watching them, uh, with curiosity या फिर with surprise. Then, uh, the dolphin and sea horse are chatting with each other. ऐसे कोई कहानी भी आप बना सकते हैं। Okay, next. Now next is let us think. Match the animals to their actions. Animals को मैच करना है उनके एक्शंस के साथ। The horse trots. Horse क्या करता है? ट्रॉट करता है। The lamb leaps. ये नीचे जाना पड़ेगा। The lamb leaps. एक second. So the horse trots, the lamb leaps. Sorry, ये है lamb. The snake crawl. Snake की मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं? क्रॉल, क्रॉल करना। Next, the squirrel runs, the monkey swings. Okay, now let us speak. Look at the pictures and, uh, read the words below each picture. An inch, an ink pot, an igloo, a pin, a list, a fish, a bin, a ring, a ship. So कुछ वर्ड्स हैं जिनके आगे एन आया है। एन और अ दोनों का मतलब होता है एक। This is an ink pot, ये एक इंक पॉट है।
This is an inch, this is a pin. कुछ के आगे अ आया है, तो ये प्रीवियस चैप्टर्स में भी हमने देखा था। जो वर्ड्स बिगिन होते हैं, शुरू होते हैं ए, ई, आई, ओ या फिर यू से, इन्हें हम बोलते हैं वॉवल्स। जो इनसे स्टार्ट होते हैं उनके आगे हमेशा एन आता है, क्योंकि आई ये भी एक वॉवल है। इंच, इंक पॉट, इग्लू, सभी में आई है जो फर्स्ट लेटर है, तो इनके आगे एन आएगा। और इनके अलावा पॉट में पी है, एल है, एफ है, इनके आगे सिर्फ अ आएगा। Okay, next now in I is both a letter and a word. अच्छा, आई एक लेटर भी हो सकता है और अपने आप में एक वर्ड भी है। I am a boy, so यहाँ पर आई क्या है, ये अपने आप में एक वर्ड है और लेटर भी है, बहुत सारे उसमें आई आता है, लाइक पिन, यहाँ पर ये एक लेटर है। क्लैप क्लैप क्लैप, ये बोलना है आपको, क्लैप करना है। I is both a letter and a word even though they look the same, हालांकि सेम दिखता है ये आई और ये I, you use I and not your name. I is both a letter and a word. जब आप खुद के बारे में बात करते हैं तो आई बोलते हैं ना, अपना नाम लेके तो नहीं बात करते। जैसे I am hungry, मुझे भूख लगी है, अपना नाम लेके नहीं बोलेंगे। लाइक, अ, मान लीजिए आपका नाम रवि है, सो रवि इज़ हंग्री, ऐसा नहीं बोलते। तो जब आप खुद के बारे में बात करते हैं you use I and not your name, आप अपना नाम नहीं आई यूज़ करते हैं। I am a boy, Ravi is a boy नहीं बोलेंगे। दूसरे बच्चे का नाम लेते हैं, अपना नाम हम कभी नहीं लेते। रंगोली, अब ये है स्टेप्स को फॉलो करना है आपको और एक रंगोली बनानी है। पहले आप क्रॉस करेंगे, फिर इस तरीके से, और फिर यहाँ से इनको ज्वाइन करेंगे। नीचे ये एक्टिविटी आपको परफॉर्म करनी है। एंड दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, इसी के साथ सेकेंड यूनिट का first chapter first poem over होती है। Thank you so much for watching.